नमस्कार आप सभी का हमारे चैनल जै गुरुदेव उत्राखंट पर एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे इसी कामना के साथ आए बिना देर की हुए लेकर चलते हैं आपको आज के अदबुद विशेशांग की ओर आज का ये अदबुद क्रमाख महराज जी की एक ऐसी अदबुद स्ख्षा महराज जी का एक ऐसा मार्दर्शन और महराज जी की एक ऐसे आशिरवात पर आधारित है जिसको अपने जीवन में प्रयोग करने से जिसको अपने जीवन में लेकर आने से आपके जीवन में ऐसे ऐसे अद्बुत बदलाव होते हैं ऐसे ऐसे आपका रिदे परिवर्तन होता है कि आप दंग रह जाते हैं और आपका जो एक सकरात्मक प्रभाव है इस पूरे विश्व पर छाने लग जाता है वैसे तो महराज जी की प्रतेक शिक्षा को या प्रतेक उपदेश को यदि अपने जीवन में आप शामिल करते हैं तो महराज जी की ऐसी बातें आपके रिदे को परिवर्तित तो करती ही हैं साथ साथ में समाज में एक आपका अलग ही वर्चस्व को स्थापित करने में पूर लाखों मुख भी नहीं ठकेंगे लेकिन उनके कुछ प्रभाव को उनकी कुछ एक सीख को आज इस विसेशांक में आपके साथ साज़ा करेंगे जिसके निश्चित तोर पर अपने जीवन में आप प्रयोग करने से आप स्वयम देख पाएंगे ये स्वयम आप इस चीज को अ महजिता तो होती है लेकिन उस सरलसी बात का भी इतना महत्व होता है यदि गोड़ता से उस पर विचार किया जाए तो बड़ा ही अदबुद उसका आश्य होता है महराज जी कहते हैं कि सभी की सेवा कीजिए आपने सुना होगा महराज जी की तीन मुख्य बिंदू जो सिक कर दीजिए आपको अंतरमन से अच्छा लगता है और जिसकी सेवा आप करते हैं वे आपको आशिश देता है ये तो एक बहुत प्रभाव है जो उस बात का है लेकिन इस बात की गूरता क्या है इसमें समझने योग की क्या है देखे जब आप दूसरों की सेवा करते हैं तो उससे एक ऐसी उर्जा उत्पन्न होती है जो स्वयम आपके लिए बड़ी लापकारी है अब आप देखे जब आप किसी की साहता करते हैं तो ये एक उच्छ उर्जा का एक स्तर है एक उच्छ उर्जा को आप आकरशित कर रहे हैं आप दूसरों के लिए अच्छाई कर रहे तो अच्छाई वाली ये जो उर्जा आप अपने अंदर उत्पन्न कर रहे हैं ये एक बड़े होने के प्रभाव को दर्शाता है देखिए प्रत्येक व्यक्ति सेवा का भाव रखे या ना रखे ये स्वयम उसकी मर्जी है लेकिन जो ये भाव रखते हैं कि दूसरों की सेव करनी चाहिए और ये भाव मन से भी अनुभव करते हैं मन से भी अंतर मन से भी वचाते हैं कि दूसरों की सेवा मैं कर सकूँ तो ये एक उच्छ प्रभाव है ये उच्छ उर्जा है जो आप अंतर मन से अनुभव करते हैं और उस उर्जा से आप कारे करते हैं तो आप समझ ये जो सिंक्षा है, सेवा का जो भाव महराजजी सिखाते आए हैं, वे इतना प्रभाउशाली है कि जब आप नियमित रूब से जरूरत मंदों की सहता करना, उनकी सेवा करना प्राड़म कर जाते हैं, तो आप एक उर्जा की उच्छ आयाम को धीरे-धीरे आपको अनुभव भी नहीं होता और धीरे धीरे उस आयाम को अप्राप्त करने लग जाते हैं जिससे आपकी जो भौतिक शरीर है और अंतर मन का जो सूश्म शरीर है दोनों की उर्जा का प्रभाव नियमित रूप से बढ़ता रहता है और जिसकी जितनी गहन उर्जा होगी जिसका जितना सकारात्मक प्रभाव होगा जीवन का वे जीवन में उतना ही आगे बढ़ता है वे व्यक्ति उतना ही इन चीजों को इन रहस्यमई बातों को समझना इन गुड़ता को जानना और समाज को और इस स्रिष्टी को एक नई द्रिष्टी से देखना और समझना प् आपके जीवन में ऐसा होगा उधरन सुरूप में आपको समझा देता हूँ कि यदि कोई व्यक्ति आपका अपमान भी कर रहा होगा या आपको बुरे भले शब्द कह रहा होगा क्योंकि समाज में हर तरह के व्यक्ति रहते हैं आप सभी जानते ही हैं आप सभी पुद्धी जीवी हैं बहुत ही अद्बु जानकरी आप रखते हैं तो आप ये देखते होंगे कि समाज में हर व्यक्ति का अलग-अलग एक नजरिया होता है हर किसी का अलग-अलग विवहार होता है तो जीवन में उधरन सुरूप यदि आत्मक प्रभाव से अपमान भी करेगा तब भी आप उसको शमा करेंगे जब ना दे हैं कि थे एक 佐 Glen travels क्रांजान शमेरे में काल हो सकता है और यह विवार कब बनेगा जब आप उच्छ उर्जाओं को प्राप्त करना प्रारम कर देंगे क्योंकि हम सभी जानते हैं कि ये जो भौतिक शरीर है कुछ समय के लिए श्वर ने हमें प्रदान किया है और सब हमारे ही स्वरूप है इस संसार में जिस भी व्यक्ति को आप देखते हैं वे सब हमारे आपको बहुत से लोग दिख जाते होंगे सब एक ही शक्ति के प्रतीक है जो अंत में जाके एक विश्व शक्ति में जाके समाहित हो जाते हैं तो आप इस गूरता को कब जानेंगे जब आप इन उर्जा स्रोतों से जाकर चुड़ेंगे ये बड़ी गूर बात में आपको बड़ी रहस्यम ही बात है इसको समझने के लिए आपको थोड़ा बुद्धी का इस्तमाल अवश्य करना पड़ सकता है लेकिन ये बात यदि आपके मस्तिश में घर कर जाती है तो आप समाज को इस दृष्टी को एक दूसरी ही दृष्टी से देखना प्रारम कर जाते हैं तो यही बात सिखनी है आपको कि समाज में शमा करना इतना महतवपूर कारे है या सेवा करना इतना महतवपूर कारे है कि जब आप इसके आदी हो जाते हैं जब इन कारियों को आप नियमित रूप से करते हैं तो जो उर्जा आपके पूरे अंतर मन में और भौतिक शरीर मे प्रवाहित होती है वे उर्जा उसका अनुभव आप कभी शब्दों में नहीं कर सकते और यह सब कुछ महराजी हमें प्रदान करते हैं यह सत्व प्रतिशत सत्व में आपको बात बता रहा हूं कि महराजी ऐसे प्रभाव आपको प्रदान करते हैं उसके लिए आपको महराजी से बहुत ही घनिश्टिता के साथ जोड़ना होगा उनकी सिक्षाओं को जीवन में उप्योग में लेकर आना पड़ेगा जब आप इस प्रकार से सोचना प्रारम करते हैं कि ये समाज में रहने वाले सभी जन आपके अंदर जो उर्जा समाहित है आपके अंदर जो इश्वर ये शक्ति आपको प्रदान किएगी ये सब उसी की तो प्रतीक हैं तो कभी भी आप किसी से दुश्मनी नहीं रखेंगे कभी भी आपको कोई अपना दुश्मन नहीं लगेगा सभी आपको अपने ही जैसे लगेंगे और मैं तो कहता हूँ कि महराज जी कहते हैं कि जब आप सभी को एक समान देखना प्रारम करते हैं तो जीवन में मैं आप सभी से शर्ट लगा सकता हूँ कि कभी कोई भी आपको अपना दुश्मन नजर नहीं आएगा सभी आपको एक स्वरूप और एक समान नजर आएंगे और जिस दिन ये आपके जीवन में प्रभाईत होना और प्रभावी होना प्रारम हो जाएगा का भ्रहम है और ये भ्रहम इसलिए कहा गया है क्योंकि हम आज जिन भी चीजों को जिस भी वस्तू को देख रहे हैं जिन प्राणियों को देख रहे हैं आज हमें वो भिण इसलिए देख रहे हैं क्योंकि हमारे द्रिष्टी इसी प्रकार से है और ये द्रिष्टी ऐसी ही हमें अब तक मिली है क्योंकि अभी तक 안तर ज्यान नहीं हो पाया अंतरमन जागरित नहीं हुआ अंतरमन जागरित इसी प्रकार से होगा कि महराज़ी की यदि सिक्षाओं को महज आप अपने जीवन में प्रयोक करने लग जाएए आप पाएंगे कि आपका द्रिष्टी कोण बदल गया आपकी द्रिष्टी बदल गई समाज को देखने का नजरिया बदल गया अंतरमन की शक्तियां बदल गई अंतरमन में जो भी आपके अनुभवते वे बदल गए सब कुछ जीवन में पूरी तरह से बदल जाएगा इसी लिए आज का ये सिर्शक मैंने इस प्रकार से बनाया कि यदी महराज जी की यह एक सीख अपने जीवन में आप शामिल कर लेते हैं कि अपने जीवन की उर्जा को बदलना प्रारम कर देते हैं बड़े बन जाते हैं इसलिए कहा जाता है आपने बड़े बज़ूर्गों से सुना होगा कि बड़े बन जाओ तुम बड़े हो जाओ कि कभी तो किसी ना किसी को तो बड़ा होना पड़ेगा कहने का आश्य यही है कि वह आपको सीधा सीधा उर्जा बदलने के लिए कह रहे हैं अपनी उर्जा को बदलिए आप पाएंगे कि समाज में जैसे आप अभी तक देखते आये थे वे समाज ऐसा नहीं है इस स्रिष्टी ऐसी नहीं है जैसे दिखती है इस स्रिष्टी महज एक भ्रहम है इसलिए आपने देखा होगा कि संतिजन जो है उनकी बातों में सरलता और सहजिता तो होती है लेकिन उस सरलता और सहजिता के अंतर जो गूरता शामिल होती है जो रहस्य सामिल होता है उसको समझने के लिए आप प्रियासरत हो जाए और महराज जी सब कुछ आपको प्रिदान करते है महराज जी एक ही बात कहते है कि हम कोई चमतकार नहीं करते हम केवल रिदे परिवर्तित करते हैं रिदे परिवर्तित का आश्य सही माइने में यही है जो मैं आपको आज बता रहा हूँ ऐसे महाराज जी रिदे परिवर्तित करते हैं कि वे आपके अंदर एक उर्जा के इस त्रोत को एक ऐसे स्त्रोत को एक ऐसे प्रवा को प्रारम कर देते हैं कि वे प्रवा अनंत हैं आप स्वयम को जानने का प्रयास कर रहे हैं तो महराज जी की इन सिक्षाओं को सुनिए इस पर गौर करिए आपको स्वयम की खोज आपके अंतर मन में स्वयम प्रारम हो जाएगी इसको आप करेंगे नहीं लेकिन स्वयम से स्वयम की खोज अंतर मन में प्रारम हो जाएगी और जिस दिन स्वयम को खोज लेंगे इस स्वयम को खोज लेंगे इस स्वयम को खोज लेंगे इसी कामना के साथ विदा लेते हैं और विदा लेने से पहले आप सभी के लिए प्राथना कि आज मैं ये प्राथना करता हूँ हमारे महराजी से कि हमारे सभी अनने दर्शकों को अपने जीवन में जो भी वे चाहते हैं उन्हें सभी के हासिल करने के लिए उन्हें सदबुद्धी दे, सनमत्ती दे और आस्थावन बनाए इसी कामना के साथ विदा लेते हैं मिलते हैं अगले क्रमाक में तब तक के लिए जै श्री राम, जै गुरुदेव, जै उत्रखन